ओम गणेशाय नमः। आज हम कार्तिक मास में सुनी जाने वाली दूसरी कथा सुनेंगे, जो कि दो सास बहुएं थीं। कार्तिक मास आया तो सास बोली कि मैं कार्तिक स्नान के लिए तीर्थ जाना चाहती हूँ। बहू बोली मैं भी चलूँगी। सास बोली तू अभी छोटी है, मुझे अभी तू जाने दे। सास तीर्थ को गई तो बहू कुम्हार के से तैंतीस कुंडे ले आई। रोज एक कुंडा भरकर रखती। उधर गंगा में सासू जी की नथ गिर गई। बहू कुंडे में नहाती हुई बोली, सासू नहावे उंडे में, मैं नहाऊं कुंडे में। इतने में गंगा की धारा कुंडे में आ गई, साथ में सासू जी की नथ भी आ गई। बहू ने नथ पहचान ली और अपनी नाक में पहन ली। महीना पूरा हुआ, सासू जी आई, बहू सामान लेने लगी तो सास नथ देखकर बोली, तू यह कहाँ से लाई? तो बहू बोली, यह तो मेरे कुंडे में गंगा की धार के साथ आ गई। अब सास बोली, मुझे ब्राह्मण भोज करना है। बहू बोली, सासू जी दो ब्राह्मण मेरे भी जिमा दो, मैंने भी कार्तिक स्नान किया है, तूने कहाँ कार्तिक स्नान किया है? तो बहू बोली, ऊपर चलो मैं आपको बताती हूँ। ऊपर गई तो देखा सारे कुंडे सोने के हो गए थे। बहू बोली, मैं रोज़ कुंडा भरकर रखती और सुबह उठकर उसमें से नहा लेती और उल्टा करके रख देती। तब सासू जी बोली, बहू तू बहुत भाग्यवान है जो साक्षात गंगा जी तेरे पास आई। तूने श्रद्धा और विश्वास के साथ कार्तिक स्नान किया तो भगवान ने तुझे अच्छा फल दिया। दोनों सास बहू ने धूमधाम से ब्राह्मण जिमा कर दक्षिणा देकर विदा किया। कार्तिक स्नान की ये कथा संपूर्ण हुई। जिस तरह प्रभु ने उन सास बहू को दिया उसी तरह सभी को दे। कहानी कहते सुनते हुंकारा भरते सबकी झोलियों को प्रभु भरें। एक और कथा इसमें कही जाती है जो कि इल्ली और घुन की कथा है। तो आइए सुनते हैं। एक इल्ली और घुन था। इल्ली बोली, आओ घुन कार्तिक स्नान करें। घुन बोला, तू ही कार्तिक स्नान कर ले, मैं तो नहीं करूँगा। बाद में इल्ली तो राजा की लड़की के पल्ले में लगकर कार्तिक स्नान करती, घुन ने कार्तिक स्नान नहीं किया। दोनों मर गए। बाद में इल्ली के कार्तिक स्नान के पुण्य से वह राजा के घर में उसकी बेटी बनके उसका जन्म हुआ और घुन राजा के घर गधा बन गया। राजा ने बेटी का विवाह किया। बेटी ससुराल जाने लगी तो उसने अपनी पालकी रुकवाई और कहा कि मुझे यह गधा चाहिए पिताजी। तब राजा ने कहा, यह मत ले जा और धन दौलत ले जा, पर लड़की नहीं मानी, मुझे तो यही चाहिए। गधे को रथ के साथ बांध दिया और गधे दौड़ने लगा। महल में पहुंचने पर गधे को महल के नीचे बांध दिया गया। जब लड़की नीचे उतरती तो गधा कहता, मुझे पानी पिला दे। तब लड़की ने कहा कि मैंने मैंने पहले ही कहा था कार्तिक स्नान कर ले, पर तूने कहा कि मैं तो बाजरा खाऊंगा और ठंडा ठंडा पानी पीऊंगा। उनको बातें करते राजा ने सुन लिया। तब राजा ने कहा कि आप मुझे सारी बात बतलाओ। तब रानी ने राजा को सारी बात बतलाई जो कि पिछले जन्म में मैं इल्ली थी और ये घुन था। तब मैंने कहा कि तू कार्तिक नहा ले, पर यह नहीं नहाया। मैं कार्तिक स्नान के पुण्य से राजा के घर बेटी बनकर जन्म लिया और आपके घर में राजपाट से रह रही हूँ। तब राजा ने कहा कि कार्तिक स्नान का इतना पुण्य होता है तो हम दोनों जोड़े के साथ नहाएंगे। रानी और राजा ने अत्यंत प्रसन्न मन से कार्तिक स्नान कर दोनों ने दान पुण्य किया और सारी नगरी में कहलवा दिया कि सब कार्तिक स्नान कर नहाया करो और पानी घुन पे डालेंगे, जिससे कि घुन को मोक्ष की प्राप्ति हो। जिस तरह भगवान विष्णु ने सारे सुख इल्ली को दिए, उसी तरह सबको दें। कहते सुनते हुंकारा भरते सबकी झोलियों को भरें। Panch bhiku ki kahani. किसी गांव में एक साहूकार रहता था और उसका एक बेटा और बहू भी थे। बहू कार्तिक माह में रोज ही सवेरे उठ के गंगा स्नान करने के लिए जाती थी। सुबह जल्दी उठकर उठते समय वह किसी भी पराये पुरुष का मुख नहीं देखती थी। एक राजा का बेटा भी सुबह सवेरे गंगा जी में स्नान करने जाया करता था। वह हैरान होता कि मैं इतना जल्दी उठता हूँ स्नान के लिए, लेकिन कोई है जो मुझसे भी जल्दी उठकर नहा लेता है। कार्तिक माह के पाँच दिन बचे थे कि एक दिन साहूकार की बहू तो स्नान करके वापस जा रही थी और उस समय राजा का बेटा स्नान करने के लिए जा रहा था। आवाज़ सुनकर वह जल्दी जल्दी जाने लगे, लेकिन जल्दबाजी में उसकी माला मोजरी छूट गई। राजा के बेटे ने उसकी माला मोजरी उठा ली और सोचने लगा कि जिस स्त्री की यह माला मोजरी इतनी सुंदर है, वह स्त्री कितनी सुंदर होगी। उसने पूरे गांव में मुनादी करवा दी कि जिसकी यह माला और मोजरी है वह पांच रात मेरे पास आएगी। साहूकार के बेटे की बहू ने कहलवा दिया कि मैं पांच रात आऊंगी, लेकिन किसी को साख भरने बैठा देना। राजा के बेटे ने एक तोते को पिंजरे में बंद कर दिया और गंगा के किनारे उसे वहीं पे टांग दिया। बहू सुबह के समय आई और पहली पौड़ी पर पैर रखा और बोली, हे कार्तिक के ठाकुर, राई दामोदर, पांचों पांडव, छठे नारायण, भीखम राजा, उस पापी को नींद आ जाए। राजा के बेटे को नींद आ गई। बहू नहा धोकर चलने लगी तो तोते से बोली, सुबह सुबह तेरे गल डालूंगी हीरा, मेरी साख भरिए वीरा। सुबह बोला कि कोई वीर भी साख भरता है क्या? वह फिर बोली, सुबह सुबह तेरे पग ढालूंगी नेवर, साख भरियो मेरे देवर। सुबह ने कही, ठीक है भाभी, मैं तेरी साख रखूंगा। वह तो कहकर चली गई। राजा का बेटा हड़बड़ा कर उठा और सुबह से पूछा कि सुबह सुबह वह आई थी, कैसी थी? सुबह बोली, आभा की सी बिजली, होली की सी झल, केले की सी कामिनी, गुलाब सा था रंग। अगले दिन राजा के बेटे ने सोचा कि आज मैं अपनी उंगली में चीरा लगाऊंगा और इससे मुझे नींद नहीं आएगी। अगले दिन राजकुमार उंगली में चीरा लगाकर लेट गया। वह आई और भगवान से उसी तरह प्रार्थना करने लगी और राजकुमार को फिर नींद आ गई। वह स्नान करके फिर से वापस चली गई। सुबह राजकुमार ने तोते से फिर पूछा तो उसने वही सारी बातें दोहरा दी। अब राजकुमार बोला कि मैं आज रात में आंखों में मिर्चें डालकर बैठूंगा। रात में वह मिर्ची डालकर बैठ गया। बहू फिर आई और प्रार्थना की, जिससे उसे फिर से नींद आ गई। राजकुमार ने तोते से बहू के आने की बात पूछी तो उसने फिर बता दी। राजकुमार अब फिर सोचने लगा कि आज मैं बिना बिस्तरे के ही बैठूंगा और रात को बिना बिस्तरे के बैठ गया। जब वह स्नान करके आई तो उसने फिर से भगवान से प्रार्थना की और राजकुमार को नींद आ गई। वह जब वह नहाकर जाने लगी तो आंख बंद करके चली गई। राजकुमार जब उठा तो वह जा चुकी थी। राजकुमार फिर सोच में पड़ गया और सोचने लगा कि आज मैं अंगू अंगीठी जलाकर बैठूंगा जिससे नींद नहीं आएगी। फिर वह रात को अंगीठी रखकर बैठ गया। साहूकार की बहू आई और वह भगवान से प्रार्थना करने लगी कि आपने चार रातों ही तो निकाल दी हैं, अब यह रात और निकाल दो। भगवान ने उसकी बात रख ली और राजकुमार को नींद आ गई। जब वह नहा कर जाने लगी तो तोते से बोली कि इस पापी को कह देना कि पांच रातें पूरी हो चुकी हैं, वह मेरे मोतियों की माला मेरे घर भिजवा दे। सुबह राजकुमार की आंख खुली तो उसने तोते से पूछा, क्या वो आई थी? तो तोते ने कहा, हाँ वह आई थी और उसने अपनी माला मंगवाई है। यह सुनकर राजकुमार सोचने लगा कि वह तो सच्ची थी, तभी तो भगवान ने भी उसके सत को रख लिया। कुछ समय के बाद राजकुमार को कोढ़ हो गया। राजकुमार ने ब्राह्मण को बुलाकर पूछा कि मेरे बेटे का शरीर क्यों जल रहा है? ब्राह्मण ने विस्तार से सारी बात राजा को बतलाई कि इसने क्या किया था। ब्राह्मण ने कहा कि इसने एक पतिव्रता स्त्री पर बुरी नज़र डाली, इसीलिए इस रोग से यह पीड़ित हुआ है। राजा ने इसके ठीक होने का उपाय पूछा तो ब्राह्मण ने कहा कि यह उस साहूकार की बहू को धर्म की बहन बना ले और रोज़ उसके नहाए हुए जल से यह स्नान करे, तब यह ठीक हो सकता है। राजा साहूकार की बहू की माला लेकर साहूकार के घर गया और बोला कि यह माला आपकी पुत्रवधू की है, इसे लें और आपकी बहू के नहाए हुए जल में मेरे बेटे को नहलवा दें। साहूकार बोला कि वह तो किसी पराये पुरुष का मुख भी नहीं देखती है, आप उसे इस नाली पर बिठा दीजिए, जब वह ऊपर नहाएगी तब नीचे इस नाली के पानी में आपका पुत्र नहा लेगा। राजकुमार ने ऐसा ही किया और कुछ समय के बाद उसका शरीर चंदन सा हो गया। हे पंच भीखू देवता, जैसे आपने साहूकार की पुत्र वधू का सत रखा, उसी तरह कहते सुनते हुंकारा भरते सबके लाज रखना। बोलो लक्ष्मी नारायण भगवान की जय।